तो हेलो एंड welcome again दोस्तों, परसों रात से एक न्यूज़ ज़बरदस्त तरीके से ट्रेंड पर चल रही थी और गर्मा गर्म तरीके से नंबर वन पर चल रही थी।
Hello and welcome again. परसों रात ज़बरदस्त ट्रेंड पर चल रही थी,
कौन सी?
चल रही थी Dunki
कि Dunki movie पोस्टपोन हो चुकी है या होने वाली है। लेकिन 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 ऑफिशियली मेकर्स की तरफ से ये चीज़ कहीं भी रिवील नहीं करी गई थी।
लेकिन लेकिन ऑफिस नहीं करी
तो यहाँ पर फ़ैन फाइट ज़बरदस्त तरीके से देखने को मिल रही थी। मतलब मतलब प्रभास के फ़ैन को एक मौका मिल गया था, कैसे जवान के सामने सालार आने वाली थी, तब क्या कहते हैं सालार को पोस्टपोन कर दिया गया था।
मौका मिल गया था जवान सालार आने वाली थी, तब क्या कहते हैं सालार कर दिया गया था।
उस टाइम पर शाहरुख फैंस ने, मतलब शाहरुख खान के फैंस ने प्रभास के फैंस की ऐसी धज्जियाँ उड़ाई थी, मतलब सालार की ऐसी धज्जियाँ उड़ाई थी कि डर गया, बाप ये है वो है वगैरह वगैरह, मतलब दुनिया भर की चीज़ें चली थी उस टाइम पर।
खान के फैंस कि डर गया वगैरह
सेम चीज़ प्रभास के फैंस को मौका मिल गया था कि यार अब Dunki पोस्टपोन होने वाली है, तो दुनिया भर की ट्रॉलिंग चल रही थी, मीम्स बनाए जा रहे थे, है ना, शाहरुख खान को गालियाँ वगैरह, मतलब हर कुछ ज़बरदस्त तरीके से चल रहा था।
सेम मिल गया था कि यार अब होने वाली है, बनाए जा वगैरह
और ये चीज़ हम देखते भी आते हैं। तो वह तो वही चीज़ ज़बरदस्त तरीके से ये कल भी सुबह से ट्रेंडिंग पे चल रहा था, मतलब परसों नाइट से ही चल रहा था और यहाँ पर फ़ैन वॉर ज़बरदस्त तरीके से देखने को मिल रही थी।
से चल रहा था
लेकिन वही चीज़ की ऑफिशियली मेकर्स की तरफ से ऐसा कुछ रिवील नहीं हुआ था।
वही
लेकिन मैं आपको बताऊं तो Dunki movie postpone नहीं हुई है, Dunki 22 दिसंबर को ही आनी है, वही क्लैश हमें देखने को मिलने वाला है।
नहीं हुआ है आनी
ऐसा टाइम्स ऑफ इंडिया और हिंदुस्तान टाइम्स में भी ये मैं एक आर्टिकल्स पढ़ रहा था, वहाँ पर भी ऐसा दिखा रहे थे कि सालार जो है सोलो रिलीज होने वाली है 22 दिसंबर को, बट ऐसा नहीं होगा, Dunki उसी दिन आनी है।
पर भी दिखा रहे थे बाईस दिसंबर को
और इन्होंने भी ठान के रखा है, मतलब शाहरुख खान यार ये बंदा पठान हिट हुई, जवान हिट हुई, तो एक ही साल में ये हैट्रिक भला क्यों नहीं मारना चाहेगा।
दिन यार ये पठान जवान ही ही साल की
इतना अच्छा मौका मिल रहा है, इतनी अच्छी फ़ैन फॉलोइंग है, इतना अच्छा बूस्टर है, इतना अच्छा भी इस टाइम पे इसे बढ़ावा मिल रखा है, तो, तो इसका फ़ायदा भला ये लोग क्यों नहीं उठाएंगे, क्योंकि नॉर्थ बेल्ट में इतनी भयंकर पकड़ बना चुकी है जवान, उसके बाद ले पठान, तो Dunki को तो सीधा सीधा बूस्टर मिल जाएगा पठान का फीडबैक और जवान के फीडबैक से, तो Dunki तो ईजिली ग्रो करेगी, ईजिली अच्छा खासा कलेक्शन ला सकती है और हज़ार करोड़ बहुत ही ईजी तरीके से टच कर सकती है, चाहे सामने सालार आ जाए, प्रभास आ जाए, कोई भी बड़ा से बड़ी मूवी आ जाए।
मौका मिल रहा है, फ़ैन फॉलोइंग हवा फ़ायदा बना चुका ले पठान खान का फीडबैक जवान का फीडबैक
यार इस टाइम पर शाहरुख खान की फॉर्म सॉलिड चल रही है, इतना अनबीटेबल चल रही है, अनडिस्प्यूटेड चल रही है।
इस टाइम पर शाहरुख खान की सॉलिड चल रही है, अनबीटेबल चल रही
खैर Dunki movie postpone नहीं हुई है और ये चीज़ भी ऑफिशियली मेकर्स की तरफ से ये न्यूज़ भी अभी रिवील नहीं हुई है कि Dunki पोस्टपोन नहीं हुई है।
और ये ऑफिशियली नहीं
ये न्यूज़ रिवील हुई है तरन आदर्श, एक ट्विटर पर ज़बरदस्त क्रिटिक्स हैं, इनके पास बड़े से बड़े प्रोड्यूसर्स आते हैं अपनी मूवी का प्रमोशन कराने के लिए।
करण आदर्श पर बड़े से कराने के लिए
बहुत से ऐसे कंटेंट आपको यूट्यूब पे नहीं मिलेंगे या फिर कहीं पर भी नहीं मिलेंगे, इनके पास मिल जाएंगे। मतलब छोटे बड़े मेकर्स भी आते हैं अपना ट्रेलर का या टीजर का, मूवी का अनाउंसमेंट कराने के लिए, तो इन्होंने बहुत ही अच्छी तरीके से ब्रेकिंग न्यूज़ का टैग लगाकर ये चीज़ रिवील करी कि Dunki movie postpone नहीं हुई है और इनकी न्यूज़ 101% सच ही होती है।
लगाकर और
और यस, मैं बिलीव करता हूं कि ये मूवी पोस्टपोन नहीं हुई है। मेकर्स की तरफ से ये भी रिवील नहीं हुआ था कि Dunki पोस्टपोन हो चुकी है। मेकर्स की तरफ से ये भी रिवील नहीं हुआ है कि Dunki पोस्टपोन नहीं हुई है। मेकर्स बस शांत बैठे हैं, मज़ा ले रहे हैं, क्योंकि यहाँ पर जो सर्कस चल रहा था लोगों के बीच में, मतलब फैंस के बीच में, वो इस चीज़ का देखकर इंजॉयमेंट ले रहे थे।
चल रहा फैंस
वो चीज़ पहले भी निकाल सकते थे, I think Taran Adarsh ये चीज़ परसों भी निकाल सकते थे, लेकिन जो कल फ़ैन वॉर देखने को मिली थी भाई, उसका मज़ा भी तो लेना था।
ले रहे थे वो पहले भी लेकिन देखने को मिल भी तो लेना
तो यस, तरन आदर्श ने कल ही निकाल दिया था कि Dunki movie postpone नहीं हुई है। और यस, मैं इसको बिलीव करता हूँ और मूवी इतनी आसानी से पोस्टपोन नहीं होगी, क्योंकि मूवी इनके पास फुल बनी पड़ी है।
नहीं हुई बिलीव करता बनी बातें चल रही
एक जो बातें चल रही थी कि पोस्ट प्रोडक्शन में काम नहीं चला है, पोस्ट प्रोडक्शन में काम चल रहा है, भाई साहब ऐसा हो ही नहीं सकता।
चल रहा
राजकुमार हिरानी ये बंदा ऐसा है जो प्री प्लान्ड रहता है, जैसे ही शूटिंग का कुछ एक पार्ट कंप्लीट होता है ये एडिटिंग शुरू कर देते हैं।
बंदा ऐसा
तो यस, इनके पास मूवी तैयार है, टीजर तैयार है, इवन ट्रेलर भी तैयार है, सब कुछ तैयार है।
मूवी तैयार टीजर तैयार
बस 22 दिसंबर का बेसब्री से इंतज़ार हो रहा है और जैसे ही 22 दिसंबर आएगी ये ऐसे फटने वाले हैं, ज़बरदस्त तरीके से फटने वाले हैं।
तैयार फटने
मतलब नॉर्थ बेल्ट में, हिंदी बेल्ट में बाई गॉड कोई भी आ जाए, चाहे प्रभास ही क्यों ना आ जाए, किसी को भी ये स्क्रीन्स नहीं देने वाले हैं, शोज नहीं देने वाले हैं, खा जाएगी Dunki.
नॉर्थ हिंदी ऐसी क्यों ना आ जाए नहीं देने आ जाएगी।
क्योंकि राजकुमार हिरानी, शाहरुख खान का जो कॉम्बो होने वाला है, फाड़ के होने वाला है, ज़बरदस्त कॉम्बो होने वाला है।
राजकुमार वो होने वाला
तो यहाँ पर अब शाहरुख खान के फैंस दोबारा से एक्टिव हो गए।
तो यहाँ पर दोबारा से
वो अब फिर क्या कहते हैं, सालार के फैंस का या फिर प्रभास के फैंस का मजाक उड़ाने लगे कि भाई इतने जल्दी रिएक्ट नहीं करा जाता है, थोड़ा वेट करा जाता है, देन रिएक्ट करा जाता है।
करा जाता
तो वही चीज़ अब देखते हैं क्या होता है।
तो
लेकिन टीजर तैयार है भाई, टीजर सून ही आने वाला है, मतलब बहुत जल्दी हमें टीजर देखने को मिलने वाला है और उसमें ऑफिशियली अनाउंस हो जाएगा कि मूवी कब आनी है, पोस्टपोन हुई है या नहीं हुई है, ऑफिशियली टीजर में हमें पता लग जाएगा।
बहुत मिलने वाला है और अब आने या नहीं में लग
फिलहाल के लिए तो हमें पता ही है क्योंकि शाहरुख खान ने खुद अपने मुंह से 22 दिसंबर को मूवी रिलीज करने के लिए बोल रखा है या उन्होंने ही अपने मुंह से ये चीज़ बोली है।
करने के लिए।
तो देखते हैं आगे क्या होता है। मिलते हैं अगली वीडियो में। जय हिंद।
में।